Hello students, dear students, आज हम HK Dass exercise 3.5 question number 7 and 8 के बारे में डिस्कस करेंगे। तो Dear Students, अगर आप हमारे channels पे नए हैं तो please like, subscribe and share ज़रूर करें। तो चलिए क्वेश्चन नंबर हम सेवन स्टार्ट करते हैं। Dear Students, अभी तक Dear Students जितने भी मैंने लेक्चर्स आपको मैंने प्रोवाइड कर रखा है, हर एक क्वेश्चंस में यही मेथड लग रहा है linear differential equation का। तो इस चैप्टर्स में, इस एक्सरसाइज में Dear Students सारे क्वेश्चंस इसी मेथड से लगेंगे। मैं वन बाय वन करके मैं क्वेश्चंस करा रहा हूँ, आप भी क्वेश्चंस को सॉल्व करिएगा, ठीक है ना। कहीं भी अगर डाउट हो रहा है तो आप प्रॉब्लम्स आप व्हाट्सएप पे डिस्कस कर सकते हैं, ठीक है ना। तो Dear Students चलिए हम क्वेश्चन नंबर सेवन को लगाते हैं, सॉल्व करते हैं। Dear Students ये कैसे सॉल्व होगा, बात क्लियर है ना। तो Dear Students question number seven सबसे पहले हम लोग सॉल्व करेंगे, देखिएगा ध्यान से। हमारे पास में क्वेश्चन नंबर सेवन क्लियर। अब इसमें हम लोग क्या करेंगे Dear Students, x cos x का हम लोग डिवाइड कर देंगे। क्यों कर रहे हैं? क्योंकि हमें dy upon D x का कोफिशिएंट कितना बनाना है, वन बनाना है। बात क्लियर है ना। तो यहाँ पे वन होना चाहिए। तो dy upon d x plus कितना Dear Students आपके पास में कितना मिल जाएगा, y, x sine x plus cos x, हम किससे डिवाइड कर रहे हैं, x cos x से। X cos x से आप डिवाइड कर दीजिए। इधर भी आपको डिवाइड करना पड़ेगा one upon x cos x से, ठीक है। अब यहाँ पे हमें क्या करना पड़ेगा Dear Students, हमें थोड़ा सा कैलकुलेशन करना पड़ेगा और कुछ नहीं करना है, ठीक है। हमने लिखा एक्स कॉस एक्स का आप इसमें डिवाइड कर दीजिए अलग अलग टर्म्स में, तो एक्स से एक्स कैंसिल हो जाएगा, sine x upon cos x होगा, तो आपके पास में इसको आप tan x भी लिख सकते हो। चलिए एक स्टेप और लिख देते हैं, ठीक है ना। तो ये भी लिख लो एक्स अपॉन एक्स, ठीक है ना। इधर क्या होगा, कॉस एक्स अपॉन कितना, एक्स कॉस एक्स। इधर हमारे पास one upon x into cos x चल रहा है। यहाँ तक समझ में आ गया ना। देखो यहाँ से एक्स से एक्स कैंसिल होगा तो आपके पास में d y upon d x plus आपके पास में वाई लिखा मैंने, ये sine x upon cos x क्या होता है Dear Students, tan x होता है, ठीक है, क्लियर है। कॉस से कॉस कैंसिल होगा, वन अपॉन एक्स बच जाएगा यहाँ पे, इक्वल टू आपके पास में one upon x cos x आएगा। अब देखिए ये linear differential equation के ये स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट हो गया। अब यहाँ से हम लोग क्या करते हैं बताइए जल्दी से, यहाँ से हम लोग p की वैल्यू कैलकुलेट करते हैं सर। तो p की वैल्यू आपके पास में यहाँ से कितनी आएगी, तो p की वैल्यू हमारे पास में Dear Students, p की वैल्यू बताइए, p की वैल्यू कितनी होगी, tan x।
plus one upon x into हमारे पास में q की वैल्यू कितनी होगी, one upon x cos x होगा। बात क्लियर है। अब इसके बाद हम लोग क्या निकालेंगे, इंटीग्रेटिंग फैक्टर्स निकालते हैं। इंटीग्रेटिंग फैक्टर्स, ठीक है, इंटीग्रेटिंग फैक्टर्स। तो हमारे पास में इसका फॉर्मूला क्या होता है, I dot F equal to E की पावर में integration p into D x, ठीक है ना। अब यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, वैल्यू पुट करते चलेंगे, इंटीग्रेशन करते चलेंगे और कुछ भी नहीं करना है। इंटीग्रेशन p की वैल्यू कितनी है, p की वैल्यू है tan x और प्लस वन अपॉन एक्स और इंटू कितना dx। अब देखिएगा ध्यान से, यहाँ से आपके पास में tan x का इंटीग्रेशन आना चाहिए और लेक्चर्स में मैंने सिखा रखा है, ठीक है। वीडियो अगर आप देख रहे होंगे tan x का इंटीग्रेशन कितना होता है, ठीक है Dear Students, तो मैं यहाँ पे मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ। तो e की पावर tan x का इंटीग्रेशन होता है log sec x, ठीक है, और वन अपॉन एक्स का इंटीग्रेशन होता है log x और प्लस का Dear Students c। बात क्लियर है। अब देखिए Dear Students, एक मैंने आपको फार्मूला सिखा रखा है लॉगरिथम का। अगर आपके पास में log m plus कितना log n होता है तो आपके पास में log m into n हो जाता है। अब देख लीजिए ये log sec x है प्लस log x है, इसका मतलब दोनों log हैं तो sec x into x हो जाएगा, मतलब x into sec x लिख सकते हैं। तो आपके पास में यहाँ पे देखिए e की पावर में हमने केवल लिखा log m into n, मतलब sec x into x लिखे चाहे x into sec x लिखे, ठीक है। तो आपके पास में ये चीज आ गई। अब देखिएगा यहाँ से ये चीजें तो कैंसिल हो जाती है, मैंने सिखा रखा है, ठीक है। तो आपके पास में x sec x आ गया और प्लस का c। तो हमारे पास में Dear Students इंटीग्रेटिंग फैक्टर्स की जो वैल्यू आ गई वो कितनी आई, x sec x है प्लस का c, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, linear differential equation आप जनरल सॉल्यूशन निकालेंगे। बात क्लियर है ना। तो यहाँ तक आप नोट करिएगा अच्छे से, वीडियो पॉज करके मैं यहीं पे मैं सॉल्व कर रहा हूँ, ठीक है ना। अब देखिएगा Dear Students, हमारे पास में इसका फॉर्मूला क्या होता है, L D E of solution, ठीक है ना।
y into integrating factors equal to, equal to क्या होता है, integrations, integrating factors into q into d x और प्लस का c। ठीक है, देखिएगा ध्यान से, मैं इधर ही रखते जा रहा हूँ। चलिए यहाँ पे लिख देता हूँ y into integrating factors की वैल्यू कितनी आई है, x sec x equal to integrations, integrating factor मतलब x sec x, q की वैल्यू कितनी है, सबसे इंपॉर्टेंट बात, q की वैल्यू कहाँ है, यहाँ पे वन अपॉन है x cos x है। देखिए ध्यान से, q की वैल्यू रखा one upon x into cos x, one upon x into cos x into d x और प्लस का c। देखिए ये x से x cancel हो जाएगा, वन अपॉन कॉस एक्स क्या होता है, सेक एक्स, और सेक एक्स का सेक में मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो आपके पास में क्या आ जाएगा, सेक स्क्वायर एक्स आ जाएगा, और सेक स्क्वायर एक्स का इंटीग्रेशन कितना होता है, सेक स्क्वायर एक्स का इंटीग्रेशन होता है टेन एक्स और प्लस का सी। तो Dear Students ये आपके पास में ये आंसर आ जाएगा। बात क्लियर है? अगर आपके पास में एक्स से एक्स का आप डिवाइड करना चाहते हो तो डिवाइड कर लीजिए, ठीक है। आपके पास में आंसर क्या आ रहा है, एक्स वाई आ रहा है, तो सेक एक्स का केवल आप डिवाइड कर दीजिए, आपके पास में आंसर आ जाएगा। देखिएगा मैं केवल सेक एक्स का मैं डिवाइड करूंगा, एक्स वाई आपके पास में लेफ्ट हैंड साइड में है, देखिएगा ध्यान से, तो यहाँ पे आपके पास में कितना होगा, इधर मैं लिख देता हूँ x y, x y equal to, ठीक है, तो आपके पास में यहाँ पे आ जाएगा बेटा टेन एक्स, आपके पास में सेक एक्स होगा, ठीक है, इंटू इंटू कितना होगा बेटा, हाँ प्लस होगा बेटा आपके पास में c upon c upon cos x. अब ध्यान से देखिएगा Dear Students, कुछ भी नहीं करना है, टेन एक्स को हम लोग लिखेंगे, क्या लिखेंगे, sine x upon cos x, और ये सेक एक्स को क्या लिखेंगे, वन अपॉन कॉस एक्स, तो कॉस से कॉस एक्स क्या होगा, कैंसिल हो जाएगा, तो आपके पास में केवल यहाँ पे साइन एक्स बचेगा। इसको लिखना sine x upon cos x, sec x को लिखोगे one upon cos x, cos x से कॉस एक्स कैंसिल हो, केवल साइन एक्स बचेगा, तो आपके पास में यहाँ पे साइन एक्स आ जाएगा प्लस सी मैंने लिखा वन अपॉन कॉस एक्स क्या होता है, सेक एक्स, ठीक है। तो ये आपके पास में Dear Students ये फाइनल आंसर हो जाएगा। आप देख लीजिए x y equal to sine x plus c sec x, sine x plus c, sorry sec x का मैं डिवाइड कर रहा हूं, तो आपके पास में यहाँ पे सेक एक्स को हम लोग क्या लिख सकते हैं, कॉस एक्स लिख सकते हैं ना। तो आपके पास में ये बेटा आपके पास में ये फाइनल आंसर आ जाएगा, ठीक है। कुछ भी नहीं करना है इसमें, आपको सिर्फ क्या करना है Dear Students, इंटीग्रेशन आप अच्छे से करिए, आंसर मैच मत कराइए, मैं बार बार बोल रहा हूँ, ठीक है। लेकिन आपकी आदत बन गई कि सर आप आंसर मैच करवाइए, कोई दिक्कत नहीं है, आप इंटीग्रेशन करते जाइए, आप उसके बाद सॉल्यूशन खुद करिए कि मेरा आंसर क्यों नहीं आ रहा है। अगर कहीं अगर प्रॉब्लम्स हो, कहीं अगर आपने मिस्टेक किया होगा तो आपको पता चलेगा हाँ मैंने यहाँ पे मिस्टेक किया है, तो आप उसको वहाँ पे सही से करिए, ठीक है ना। तो आपके पास में क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर ये आएगा, x y equal to sine x plus कितना सी कॉस एक्स। अब इसको आप नोट करिए। अब इसके बाद हम क्वेश्चन नंबर आपको एट बताते हैं, ठीक है ना। देखिएगा ध्यान से, हमारे पास में क्वेश्चन नंबर सेवन तो हो गया, अब एट हम लोग कैसे करेंगे Dear Students, ध्यान से देखिएगा, थोड़ा सा हम स्पीड में बताएंगे, बात क्लियर है, क्योंकि देखिए हर एक क्वेश्चन में समय दे रहा हूँ, ठीक है, हर एक क्वेश्चन में मैं समय दे रहा हूँ अच्छे से आपको अच्छे समझाने की मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि आपको कैसे समझ में आएगा, ठीक है। आप वन बाई वन करके लेक्चर्स आप सभी देखिए, अगर आप हर एक लेक्चर्स को आप अच्छे से देखते हैं, नोट्स बनाते हैं, तो आपको रियली मैं बता रहा हूँ कहीं भी आपको डाउट नहीं होगा, आप सभी क्वेश्चन को आप खुद सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। तो Dear Students हम यहाँ पे क्वेश्चन नंबर एट हम लोग सॉल्व करेंगे। हम यहाँ पे देखिए मैं क्या करूँगा, d y upon d x का कोएफिशिएंट कितना बनाऊंगा, वन। तो आपके पास में x log x से आपको क्या करना पड़ेगा, डिवाइड करना पड़ेगा। हर एक टर्म्स में टू log x है, आप किससे डिवाइड कर रहे हो, x into log x। तो आपके पास में ये तो कैंसिल हो जाएगा, तो आपके पास में यहाँ से हम लोग किसकी वैल्यू कैलकुलेट करेंगे बताइए जल्दी से, p की एंड q की। अगर यहाँ से बेटा आप p की वैल्यू कैलकुलेट करोगे तो one upon x log x आएगा, एंड अगर आपने q की वैल्यू कैलकुलेट किया तो आपके पास में कितना मिल जाएगा, log x से log x cancel हो गया तो टू अपॉन एक्स मिल जाएगा। अब आपके पास में यहाँ पे Dear Students हम लोग क्या करेंगे, इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालेंगे, और इंटीग्रेटिंग फैक्टर का फॉर्मूला आपको लर्न होना चाहिए, ठीक है। और इंटीग्रेटिंग फैक्टर का फॉर्मूला क्या होता है, I dot F equal to कितना, ई की पावर में integration P into d x. तो ई की पावर में इंटीग्रेशन पी की वैल्यू कितनी है, one upon x log x, x log x into कितना, डी एक्स। अब देखिए सबसे बड़ी सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या होती है Dear Students, यहाँ पे बच्चे फंस जाते हैं। One upon x log x आ गया, अब इसका इंटीग्रेशन आप कैसे करोगे, अगर जो बच्चे जिस स्टूडेंट्स को अगर इंटीग्रेशन आता है ना उसको पता चल गया होगा यहाँ पे करना क्या है, बात क्लियर है। देखो अगर आपको आता है तो आपको पता चल गया होगा हमें करना क्या है सर। यहाँ पे देखिए कुछ भी नहीं करना है, ध्यान से देखिएगा, I dot F equal to आपके पास में ई की पावर में इंटीग्रेशंस देखिए मैंने लिखा वन अपॉन एक्स, इसके डिवाइड में लिखा लॉग एक्स। क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ कि नहीं? मैंने वन अपॉन एक्स लिखा इंटू अपॉन में लॉग एक्स लिखा, क्योंकि इसको अगर लिखेंगे Dear Students तो ऐसे लिखेंगे ना, ठीक है। मैंने वन अपॉन एक्स लिखा, डिवाइड में मैंने क्या लिखा, लॉग एक्स लिखा। तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ, येस या नो लिख सकते हैं। अब देखिए आपको पता चल गया होगा कि सर ये तो अब हम लोग कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए मैंने आपको क्या सिखा रहा है, कोई भी आपके पास में फंक्शन होता है इसका डिफ्रेंशिएशन करो तो एफ डैश एक्स आता है, अगर आ गया तो आपके पास में इसका आंसर क्या होता है, लॉग एफ एक्स और प्लस का सी। ये मैंने सिखाया था। तो देख लीजिए लॉग एक्स का डिफ्रेंशिएशन कितना होता है, वन अपॉन एक्स होता है, तो आपके पास में कितना आ जाएगा लॉग एफ एक्स। मैंने लिखा log f x, f x मतलब ये लॉग एक्स, ये बात क्लियर है, और प्लस का सी। और मैंने आपको ये भी सिखा रखा है, ये तो उड़ जाएगा, तो आपके पास में क्या मिल गया, ओनली लॉग एक्स और प्लस कितना Dear Students, प्लस का सी। अब इसके बाद हम लोग क्या निकालते हैं, एल डी ई आप सोल्यूशन निकाल लेते हैं, ठीक है। तो हमारे पास में क्या होगा, y into integrating factors, ठीक है, equal to integration integrating factors into q into d x और प्लस का c। तो हमारे पास में y into integrating factors की वैल्यू कितनी आई बेटा, log x equal to integration, ये भी log x into q, q की वैल्यू कितनी है आपके पास में two upon x, two upon x into d x और प्लस का c। बात क्लियर है? देखिएगा ध्यान से, यहाँ पे यहाँ तक समझ में आ गया, यहाँ तक समझ में आ गया सर, कोई दिक्कत नहीं है। अब आपको इसको इसका इंटीग्रेशन करना है, देखिएगा ध्यान से। हमारे पास में डी एस जब इसका हम लोग इंटीग्रेशन करेंगे तो आपके पास में y into log x आ रहा है, हमने लिखा इंटीग्रेशन लिखा, देखिएगा ध्यान से, ये मैं टू को मैं बाहर कर रहा हूँ, चलिए मैंने टू लिखा इंटू मैंने लिखा, चलिए two upon x into log x लिख लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब आप एक चीज़ हमें बताइए, इसका इंटीग्रेशन कैसे करेंगे, बताइएगा इंटीग्रेशन कैसे करेंगे। अभी तो सर आपने ये नीचे था वन अपॉन एक्स, आप इसको ऊपर ले गए, ठीक है, और आपके पास ये नीचे था लॉग एक्स, वहाँ क्या है, नीचे लॉग एक्स नहीं है, वहाँ पे log x मल्टीप्लिकेशन में है, ये तो नीचे है, तो मैंने वन अपॉन एक्स लिखा, उसको भी आप लिख सकते हो one upon x into log x लिख सकते हो, यही ना। देखिएगा आपने एक चीज़ पढ़ रखा होगा बेटा, अगर मैंने log x लेट किया, ध्यान से देखिएगा मैंने क्या बोला, मैंने सर log x को मैंने लेट कर लिया है, कितना t, इसका डिफरेंशिएशन करूंगा one upon x into d x equal to d t आ जाएगा। तो one upon x into d x के स्थान पे डी टी और log x के स्थान पे t लिखूंगा, तो आपके पास यहाँ पे टू आएगा इंटू कितना, इसके स्थान पे t लिखो, d x one upon x into d x के स्थान पे हम लोग डी टी लिखेंगे। अब टू कांस्टेंट है बेटा, आपके पास में टी टी का इंटीग्रेशन कितना होता है, टी का integration sir t square upon two होगा और प्लस का सी, और टू से टू कैंसिल हो जाएगा, और टी की वैल्यू आप क्या पुट कर सकते हैं, log x, तो log x का होल स्क्वायर और प्लस का सी, और इधर क्या चल रहा है, y log x चल रहा है। अगर आप log x का डिवाइड करना चाहते हो डिवाइड कर लीजिए, नहीं तो बेटा आप यही आंसर लिख दीजिए, ठीक है, आंसर मैच बिल्कुल मत कराइए। देखिए हमारे पास में क्या आ रहा है आंसर, y log x है, y log x है, कोई दिक्कत नहीं है, log x का होल स्क्वायर है, log x का होल स्क्वायर है, प्लस का c है, ठीक है। तो मैंने क्या बताया कि Dear Students अगर आपको इंटीग्रेशन अच्छे से आता हो तो आप क्वेश्चंस को लगा सकते हो, ठीक है। इतने देखिए मैंने क्वेश्चंस आपको मैंने सॉल्व कराए, आप हर एक क्वेश्चंस को लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। देखिए मैंने जो स्टार्टिंग के वीडियोस मैंने आपको प्रोवाइड कर रखे हैं ना, उन सभी लेक्चर्स को आप अच्छे से देखिए, हर एक स्टेप मैंने आपको सिखा रखा है। कहीं भी अगर कोई फार्मूला आ रहा है, यूज़ हो रहा है कोई फार्मूला, तो मैं वहाँ पे मेंशन कर देता हूँ, लिख देता हूँ ताकि आपको याद रहे। अगर कहीं भी इस तरह के क्वेश्चंस आ रहे हैं तो ताकि आप अच्छे से कर सको, ठीक है। तो Dear Students अगर ये लेक्चर्स आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करें। तो आज का लेक्चर्स हम यहीं पे फिनिश करेंगे। Thank you very much.